दोस्तों, हम सब जानते हैं कि दूध हमारे लिए कितना पोषण देता है और केला भी सारे फलों में कितना महत्वपूर्ण पौष्टिक फल होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दूध और केले को एक साथ खाने से क्या-क्या फायदे हो सकते हैं? डॉक्टर की माने तो केला विटामिन बी सिक्स का बहुत अच्छा स्रोत है, यानी कि इसमें भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है। तो यदि आप इन दोनों का सेवन एक साथ करते हैं तो आपको कई सारे फायदे एक साथ हो सकते हैं। दोस्तों, किसी भी चीज को खाने का और समय पर खाने का एक तरीका होता है, वरना कई बार अच्छी लगने वाली चीज भी नुकसान दे जाती है। आज हम यही सब बताएंगे कि केले और दूध का सेवन कब और किस प्रकार भी करना चाहिए। डॉक्टर कहते हैं कि इन दोनों चीजों का सेवन यानी दूध और केले का सेवन सुबह के समय करना सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। इससे आप काफी लंबे समय तक तरोताजा महसूस करते हैं। आपने ये भी सुना होगा कि ज्यादा फिजिकल वर्क करने वाले लोग या फिर बॉडी बिल्डिंग में लगे हुए लोग सबसे ज्यादा यही डाइट फॉलो करते हैं। उसका सीधा सा रीजन है कि उन्हें इंस्टेंट एनर्जी इन्हीं से मिल जाती है, क्योंकि दूध और केले हड्डियों को मजबूत करते हैं, इनमें प्रोटीन की मात्रा भरपूर होती है। साथ ही ये हमारा डाइजेस्ट सिस्टम भी एकदम दुरुस्त बनाए रखते हैं। जो लोग शाकाहारी है और बॉडी बिल्डिंग का सपना देखते हैं, उनके लिए दूध और केले की डाइट वरदान की तरह होती है, क्योंकि इसमें फाइबर भी काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। अब बात करते हैं इसे सेवन में लिया कैसे जाए। वैसे तो सबके अपने अपने तरीके हैं। दोस्तों, एक गिलास दूध यानी कि साढ़े तीन सौ एम एल दूध में एक या दो केले मिलाकर उसका शेक बना लें, या फिर दोनों को अलग-अलग भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अति हमेशा हर चीज की बुरी होती है। अपनी डाइट और शरीर के हिसाब से इनकी मात्रा निर्धारित करनी चाहिए। आपने अक्सर क्रिकेटर, बैडमिंटन प्लेयर या फिजिकल वर्क करने वाले को ब्रेक में केले खाते देखा होगा, क्योंकि वो तुरंत ही आपको एनर्जी देता है। और अगर इसके साथ दूध मिल जाए तो सोने पर सुहागा हो जाता है। दूध और केले को एक साथ खाने से टॉक्सिन प्रोड्यूस होता है, जो कि हमारे दिमाग में डोपामाइन क्रिएट करता है, जिससे हम रिलैक्स और एनर्जेटिक फील करते हैं। दोस्तों, इसके सेवन से आपकी स्किन भी चमकदार होती है, साथ ही साथ आपका वजन भी बढ़ने लगता है। यदि आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो दूध और केले के नियमित इस्तेमाल से आसानी से वजन बढ़ाया जा सकता है। इसका तुरंत प्रभाव आपको दो से तीन सप्ताह के अंदर दिखना चालू हो जाएगा। दोस्तों, कई बार भ्रामक विज्ञापन की वजह से कई सारे लोग वजन बढ़ाने या फिर बॉडी बनाने के लिए कई तरह के कैप्सूल या पाउडर लेने लगते हैं, जिससे उन्हें थोड़े समय के लिए तो फायदा दिखता है, लेकिन आगे जाकर लंबे समय के लिए अपनी अच्छी खासी हेल्थ से वो हाथ धो बैठते हैं। जबकि इन सबको लेने की जरूरत ही नहीं है, जब उनसे भी अच्छी और प्राकृतिक चीजें हमारे पास मौजूद हैं और जो हमें नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगी।
आयुर्वेद भी यही कहता है कि प्राकृतिक फल और उनकी सही मात्रा में सेवन करने से लंबी आयु और अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त होता है। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, दूध और केले का सेवन आप अपनी पाचन शक्ति और दिनचर्या के हिसाब से ही करें, वरना जरूरत से ज्यादा सेवन करने से आपको कब्ज की समस्या भी हो सकती है या फिर आपका जी भी खराब हो सकता है। तो दोस्तों, हमारी हेल्थ से रिलेटेड दूध और केले की ये खास टिप्स आपको कैसे लगी बताइएगा। वीडियो तो पसंद आया तो इसे शेयर भी कर देना और अपनी हेल्थ का जरूर ध्यान रखना। मिलते हैं अगले वीडियो में।